घड़ी सुधारने वाले तो मिल जाते हैं, लेकिन समय खुद सुधारना पड़ता है। इस लाइन का मतलब बहुत गहरा है, अच्छे से समझिएगा, ठीक है? क्योंकि ऐसा ना हो कि करते करते बहुत देर हो जाए और एक समय ऐसा आए कि आपको किसी भी चीज का बहुत जरूरत हो लेकिन आपके पास समय ही ना हो, ठीक है? तो जो भी जिंदगी में हासिल करना है वो समय के रहते करना है। ये नहीं कि बस नसीब के भरोसे बैठे कि जो नसीब में है वो मुझे मिलेगा, ऐसा नहीं होता है। आप अपने मेहनत के बलबूते पर ना आप अपनी जिंदगी में हर कुछ पा सकते हैं और एक समय आप खुद बोलेंगे कि हमारे नसीब में ये सब था तभी हमको मिला, लेकिन आपने किया तब मिला, अगर नहीं करते तो आप वही बात बोलते कि मेरे नसीब में नहीं था। तो समझ रहे हैं, यहां पर मेहनत के ऊपर जो है वो सब कुछ डिपेंड है। क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और इस क्लास का पूरा का पूरा PDF आपको success key98.in या फिर हमारे टेलीग्राम success key98 पर मिल जाएगा। और किसी भी एग्जाम का प्रैक्टिस सेट आप सभी success key98 से जाकर दे सकते हैं, या फिर एक रास्ता और है, हमारे खुद का एप्लीकेशन success key98 को गूगल के प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद आप एप्लीकेशन के ऊपर हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में दे सकते हैं हर एक एग्जाम को। और अगर तीन सौ उनचास वाला पैकेज बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ आने वाले एक साल तक हर एग्जाम का टेस्ट आप सभी को दिया जाएगा। और आज कवर करने वाले हम सभी 19 फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के साथ। उसके पहले एक बात बोलूंगा, Reasoning क्लास बहुत दिन से नहीं चल रहा है और आप सभी का एसएससी का एग्जाम आने वाला है। और आप सभी को पता है एसएससी का और रेलवे का जो सिलेबस है Reasoning का वो एक जैसा है। तो आज रात को 10 बजे ना जो 2019 में जो Reasoning का पेपर आया था एस एसएससी सीएचएसएल में टेन प्लस टू में, वो पूरा पेपर जो है मैं आपको रात को सॉल्व करा दूंगा। हालांकि सारा चैप्टर जो है वो आप सभी को क्लियर करवा दिया गया है और बाकी क्लास के टाइमिंग आप देख लेना, वही टाइम पर आपका क्लास जो है वो चलेगा। और आज कवर करेंगे हम सभी 19 फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और पहला प्रश्न हमारे सामने है, किस राज्य सरकार ने यह अनाउंसमेंट किया है कि ओलंपिक गोल्ड मेडल जीतने वाले विजेता को जो है वो 6 करोड़ रुपए की पुरस्कार राशि दी जाएगी। आप सभी को पता है 2020 में यानी इस वर्ष जो ओलंपिक होने वाला है वो होने वाला है जापान की राजधानी टोक्यो में। अब हरियाणा, हरियाणा राज्य सरकार ने बोला है कि जो भी ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतेगा उसको जो है वो छह करोड़ रुपए की राशि जो है वो दी जाएगी। बहुत बड़ी रकम है। और आपको मैं बता दूं, हरियाणा के सीएम कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और राज्यपाल तो सत्यदेव नारायण आर्या। और कैपिटल क्या है? तो वो है चंडीगढ़। आप सभी को पता है हरियाणा एक ऐसा राज्य है जहां से एथलीट्स बहुत उभरते हैं। आप बॉक्सिंग की बात करो, कुश्ती की बात करो, तो बहुत ज्यादा जो एथलीट्स है वो वहीं से निकलते हैं, ठीक है। और आप बोल सकते हो मनोबल को बढ़ाने के लिए मनोहर लाल खट्टर जी ने अनाउंसमेंट किया है कि छह करोड़ राशि ऐसा पुरस्कार दिया जाएगा अगर इस बार ओलंपिक गेम में कोई भी गोल्ड मेडल जीतता है तो, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, वाराणसी से उज्जैन यानी बना, वाराणसी कहां पर पड़ता है? उत्तर प्रदेश में। उज्जैन कहां पड़ता है? तो यह पड़ता है मध्य प्रदेश में। तो वाराणसी से उज्जैन को जोड़ने वाली ट्रेन का क्या नाम है जिसका उद्घाटन जो है हाल ही में मोदी जी के द्वारा किया गया था? और इस ट्रेन को बनाने में टोटल जो लागत आई है वो बारह सौ करोड़ रुपए की लागत जो है वो आई है। और उस ट्रेन का नाम क्या है? तो उस ट्रेन का नाम है आपका Kashi Mahakal express, option number आपका ए। और आप सभी को पता है कि बनारस में जो है वो काशी विश्वनाथ का मंदिर है, बाबा शंकर जी का। और उज्जैन में जो है वो महाकाल का मंदिर है, वो भी शंकर जी का ही मंदिर है। तो दोनों मंदिर को जोड़ा जाएगा एक ट्रेन के माध्यम से, जो है आपका ट्रेन का नाम काशी महाकाल एक्सप्रेस। यानी लोग जो है वो बहुत आसानी से जो है वो दोनों जगह के दर्शन कर सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस भारतीय राज्य ने हाल ही में भारत की पहली इंटरसिटी इलेक्ट्रॉनिक बस सेवा शुरू की है? आपको बताना है। और यह शुरू किया गया है आपका महाराष्ट्र राज्य सरकार के द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर आपका ए। और महाराष्ट्र का कैपिटल क्या है? तो वो है आपका मुंबई। मुख्यमंत्री कौन है? उद्धव ठाकरे। राज्यपाल तो आप बोलेंगे भगत सिंह कोश्यारी भैया वहां के राज्यपाल हैं। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा देश है जो वन जीवों की प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण पर तेरहवां स्कोप कोप सीओपी यानी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज यानी पार्टियों का सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो वो है देश हमारा भारत। और ये मीटिंग कहां पर होगा? इंडिया के अंदर। तो ये होगा आपके गुजरात के गांधीनगर, जो वहां का राजधानी है, ठीक है। और गुजरात के सीएम कौन है? विजय रूपानी। राज्यपाल आचार्य देवव्रत। और राजधानी क्या है? तो वो है आपका गांधीनगर, जो मैं आपको बता चुका हूं। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किस एथलीट्स ने हाल ही में पांच किलोमीटर की सड़क दौड़ में नया विश्व रिकॉर्ड यानी वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है वो बना दिया गया है, किस खिलाड़ी के द्वारा? क्वेश्चन बोल रहा है which among the following athletes has recently set a new world record in a 5 kilometre road race, और उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका जोशुआ चेपेटेंगी, ऑप्शन नंबर आपका ए। और एक क्वेश्चन मैं बता दूं आपको यहां से, इन्होंने जो पांच किलोमीटर की सड़क दौड़ पूरी की है इसमें इन्होंने विश्व रिकॉर्ड बनाया है, और ये रेस इन्होंने कितने देर में पूरी की है? तो इन्होंने पूरी की है आपका 12 मिनट इक्यावन सेकेंड के अंदर, ठीक है। और एक बात, यह जो एथलीट्स है वो कौन से देश के हैं, आपके एग्जाम में पूछेगा, तो यह जो है उगांडा, उगांडा के रहने वाले हैं। और आज का आपका पहला प्रश्न यहीं से निकल कर आ रहा है, आप सभी को कमेंट कर कर यह बताना है कि उगांडा के राष्ट्रपति का नाम क्या है, वहां पर मुद्रा क्या इस्तेमाल की जाती है और वहां का राजधानी क्या है। तो उगांडा के बारे में आपको तीन चीज कमेंट कर कर बताना है। यह आपका आज का पहला प्रश्न है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, कौन सा राज्य जो है जो बायो एशिया 2020 आजकल यानी टुडे टुमारो सम्मेलन की मेजबानी करने जा रहा है? और वो राज्य है आपका तेलंगाना, ऑप्शन नंबर आपका D. Bio Asia today tomorrow conference meeting कहां पर होने वाला है? तो वो होने वाला है आपका तेलंगाना में। और वहां के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव, राज्यपाल तमिलसाई साउंडरराजन और राजधानी जो है वो है आपका हैदराबाद। अगला प्रश्न हमारे सामने है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला भी। नाडा के द्वारा किस भारतीय भाला फेंकने वाले को नाडा ने चार साल के लिए प्रतिबंध लगा दिया है? इनको हालांकि इनके खाने में ना हल्की सी जो है वो ड्रग्स पाई गई है, ठीक है, जिसकी वजह से जो नाडा है, जो डोपिंग एजेंसी है, उन्होंने चार साल के लिए जो है वो प्रतिबंध लगा दिया है इनके खेल के ऊपर। और उनका नाम आपको बताना है, तो उनका नाम क्या है? उनका नाम है आपका option number D, Amit Dahiya, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है, किस अंतरराष्ट्रीय एजेंसी ने देश में भूजाल में सुधार के लिए भारत सरकार के साथ 400 मिलियन अमेरिकी डॉलर के लोन पर समझौते की है?
तो ये डील साइन किया गया है वर्ल्ड बैंक के साथ। किसके साथ? वर्ल्ड बैंक के साथ। और वर्ल्ड बैंक का अध्यक्ष कौन है? तो डेविड मालापास। ये मैं आपको बहुत बार बता भी चुका हूं डेविड मालापास को लेकर, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, 17 फरवरी 2020 को मूडीज, जो आपका एजेंसी है जो बताता रहता है समय समय पर, अनुमान लगाता रहता है जीडीपी को लेकर, तो मूडीज ने भारत की जीडीपी जीडीपी वृद्धि का अनुमान कितने प्रतिशत तक कम कर दिया है 2020 के लिए? तो जो मूडीज के अनुसार जो पहले अनुमान लगाया गया था 2020 के लिए जीडीपी, वो अनुमान लगाया गया था 6.6 प्रतिशत तक, ठीक है। लेकिन अभी इन्होंने क्या किया है, इन्होंने यह डाटा कम कर दिया है और उनका कहना है अब इंडिया का जो जीडीपी रहने वाला है 2020 के लिए वो 5.4 प्रतिशत रहने वाला है। आप सभी को पता है इंडिया में अब इंडिया का अभी फिलहाल में अर्थव्यवस्था कितना खराब है, इसको देखते हुए। अगला प्रश्न हमारे सामने, 18 फरवरी 2020 को किस पूर्व बंगाली अभिनेता और तृणमूल कांग्रेस के सांसद का निधन हो गया है? तो उनका नाम है आपका तापस पाल, ऑप्शन नंबर ए। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 19 फरवरी का। इसका पूरा PDF जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी जो है लिंक दिया गया है। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग, आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।